है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए भौतिक विज्ञान कक्षा 12वीं भौतिक विज्ञान बोर्ड परीक्षा पेपर में पूछे जाने वाले अध्याय एक वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र, इस अध्याय से पूछे जाने वाले सभी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, आपके इससे दो से तीन नंबर का बोर्ड परीक्षा में फंसने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट अठारह क्वेश्चन है इस अध्याय से, तो अध्याय को पूरा देखिएगा और ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और यही परीक्षा में आपके पूछे जाने वाले हैं। तो वैद्युत क्षेत्र क्वेश्चन है आपका पहला, वैद्युत क्षेत्र विक्षेपित कर सकता है, कौन सा कर सकता है? ऑप्शन दिया गया है गामा किरणें, एक्स किरणें, अल्फा किरणें, न्यूट्रॉन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्फा कण। तो क्या कर सकते हैं? अल्फा कण वैद्युत क्षेत्र विक्षेपित कर सकते हैं। तो आपको पूरा जरूर पढ़ना है। यदि आपने पूरा वीडियो देख लिया तो आपको दो से तीन अंक बहुविकल्पी क्वेश्चनों में आने से कोई नहीं रोक सकता। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, साबुन का एक बुलबुला आवेशित किया जाता है तब क्या होता है? सिकुड़ता है, फैलता है, आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता है, डाटा अपूर्ण है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ये फैलता है। जब साबुन का एक बुलबुला आवेशित किया जाता है तब ये क्या करता है? फैलता है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है, आवेश की एक समतल चादर पृष्ठ घनत्व रो के समीप आर दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला क्या होगा? तो ऑप्शन दिया गया हमारा rho upon twelve epsilon zero, rho upon epsilon zero, rho R upon two epsilon zero, rho R upon epsilon zero. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Rho upon two epsilon zero. Next question है, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक। वैद्युत फ्लक्स का मात्रक अब तक का सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला इस अध्याय का क्वेश्चन है। वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? पहला ऑप्शन दिया गया हमारा वेबर, दूसरा दिया गया वोल्ट मीटर, तीसरा दिया गया वोल्ट, तीसरा दिया न्यूटन प्रति कूलाम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? वोल्ट प्रति मीटर। वोल्ट मीटर क्या होता है? वैद्युत फ्लक्स का मात्रक वोल्ट मीटर। तो राइट आंसर क्या होने वाला है? Volt metre. नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निम्न में से किसके आर जीरो के अनुक्रमानुपाती होगी? ऑप्शन दिए गए हैं, किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निम्न में से किस के आर जीरो के अनुक्रमानुपाती होगी? बिंदु आवेश के, वैद्युत द्विध्रुव के, आवेश की अनंत समतल चादर पर, रेखीय आवेशित तार पर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Option number C right answer हो जाएगा, आवेश की अनंत चादर पर। किस पर हो जाएगा? आवेश की अनंत चादर पर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को पूरा जरूर देखना है, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और आपके लिए सिलेक्टेड बहुविकल्पी क्वेश्चन लेकर आए हम।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर स्क्वायर, वोल्ट मीटर या वोल्ट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, वोल्ट प्रति मीटर। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? वोल्ट प्रति मीटर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत क्षेत्र ई वेक्टर में पी आघूर्ण वाले द्विध्रुव पर बल आघूर्ण होगा। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई होगी में पी आघूर्ण वाले द्विध्रुव पर बल आघूर्ण क्या होगा? तो आपका इसका फॉर्मूला, सही फॉर्मूला आंसर के रूप में देना है। P into epsilon G, P into E vector, P vector into E vector. दूसरा ऑप्शन दिया गया पी वेक्टर क्रॉस गुणनखंड ई वेक्टर शून्य या ई वेक्टर क्रॉस पी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? P vector cross E vector. क्या हो जाएगा? P vector into cross E vector. तो अब आपके माइंड में आता होगा P vector cross E vector और E vector cross P vector में क्या अंतर है। जब सदिश गुणनफल होते हैं तो दोनों गुणनफलों में इनके अंतर बदल जाते हैं। तो इसको आप विपरीत मत याद रखिएगा, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि P vector into E vector होगा। तो जहां ऑप्शन ये दिया गया हो तो ये गलत होगा, क्योंकि अपोजिट में जब करते हैं सदिश गुणनफल में तो इनके मान भिन्न भिन्न आते हैं। केवल गुणनखंड करते हैं तो मान समान आते हैं, जब सदिश गुणनफल करते हैं, जब वेक्टर रूप में होता है तो उनके मान भिन्न हो जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर एट है, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है। एक इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है? वन पॉइंट एट वन गुणे दस की घात उन्नीस कूलम। दूसरा दिया गया one point nine into ten की पावर माइनस उन्नीस coulomb, one point six seven into ten की पावर माइनस सोलह कूलम। इसके बाद दिया गया one point nine into ten की पावर माइनस बारह कूलम। तो एक इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है? वन पॉइंट नाइन गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलम। और आपको एक बात और याद रखनी, यदि किसी परीक्षा में ये दिया जाए कि minus minus one point nine गुणे दस की घात माइनस उन्नीस और प्लस वन पॉइंट नाइन गुणे दस की घात माइनस उन्नीस, तो इलेक्ट्रॉन का आवेश माइनस होता है, इसलिए इसके आगे माइनस भी लगा देते हैं। तो आपको ये याद रखना है, यदि प्लस माइनस दो जगह दिया हो एक ही मान, तो आपको माइनस वाला चूज करना है इलेक्ट्रॉन के लिए। और यही प्रोटॉन का भी मान हो, प्रोटॉन के लिए यदि दिया गया हो तो उसके लिए अलग होता है। इसके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो बिंदु आवेशों के बीच वायु के स्थान पर यदि तेल भर दे तो आवेशों के बीच बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दो बिंदु आवेशों के बीच वायु के स्थान पर तेल भर दिया जाए तो आवेशों के बीच बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? घटेगा, बढ़ेगा, समान रहेगा, ये शून्य होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? घटेगा।
दो बिंदु आवेशों के बीच वायु के स्थान पर यदि कुछ भी पदार्थ भरा जाए तो उसके बल का मान क्या होगा? घटेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है, तो एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करने हैं। किसी वैद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक के हो सकता है, किसके बराबर हो सकता है? किसी वैद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक के हो सकता है किसके बराबर? माइनस तीन, जीरो पॉइंट सेवन। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा? सिक्स के बराबर हो सकता है। किसी विद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक के का मान कितना हो सकता है? सिक्स के बराबर हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन आवेशित वस्तु में, धन आवेशित वस्तु में क्या पाया जाता है? न्यूट्रॉन की अधिकता, एक्स किरणें, अल्फा कण, न्यूट्रॉन। तो धनावेशित वस्तु में क्या पाया जाता है? अल्फा कण पाए जाते हैं। तो धनावेशित वस्तुओं में क्या पाए जाते हैं? अल्फा कण पाए जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके लिए। धनावेशित वस्तुओं में क्या पाया जाता है? अल्फा कण पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है और आपको ये याद रखना है। आवेश का सबसे छोटा मात्रक क्या होता है? तो आवेश का सबसे छोटा मात्रक क्या होता है? तो आवेश का सबसे छोटा मात्रक होता है फ्रैंकलिन। आवेश का सबसे छोटा मात्रक क्या होता है? फ्रैंकलिन। यदि आप सबसे छोटा की जगह सबसे बड़ा पूछा जाता, यदि आपसे आवेश का सबसे बड़ा मात्रक पूछा जाता तो क्या होता है? फैराडे। तो आपको याद रखना है, छोटा क्या होता है? फ्रैंकलिन, और फैराडे क्या होता है? बड़ा होता है। सबसे बड़ा मात्रक क्या होता है? फैराडे। तो आपको दोनों चीज़ याद रखनी है। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक क्या होता है? फैराडे, और आवेश का सबसे छोटा मात्रक क्या होता है? फ्रैंकलिन। धारा का मात्रक एम्पियर होता है, वैद्युत विभव का मात्रक वोल्ट होता है। तो ये सारे मात्रक आपको जरूर याद रखने हैं। आपसे एक मात्रक का क्वेश्चन जरूर बनता है। क्वेश्चन नंबर तेरहवां है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र क्या होता है? आपसे पूछा जाएगा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला क्या होता है? F vector upon Q zero, one upon four pi epsilon zero, Q Q Q two upon R square, E बराबर क्यू इंटू एफ। तो राइट आंसर क्या होता है? F vector upon Q zero. A बराबर क्या होता है? F vector upon Q zero. Next question है, एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है? तो एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। और आपको यदि इस क्वेश्चन, इस चैप्टर से यदि कोई फॉर्मूला आया या कोई सवाल आया, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि एप्सिलॉन जीरो का मान आपको पता होना चाहिए। तो एप्सिलॉन जीरो का मान क्या होता है? वन पॉइंट नाइन टू टेन की पावर माइनस उन्नीस कूलम या एट पॉइंट एट फाइव गुणे दस के माइनस बारह coulomb square upon newton metre square. तो आपको फॉर्मूले शायद याद रखना है। इसका जो मात्रक होता है, मात्रक क्या होता है? Coulomb square upon newton metre square, और मान इसका होता है एट पॉइंट एट फाइव गुणे दस की माइनस बारह। तो आपको ये दोनों चीज़ याद रखनी है। एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है?
एप्सिलॉन ज़ीरो का मान होता है eight point eight five into दस के बाद माइनस बारह coulomb square upon newton metre square. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत फ्लक्स का सूत्र क्या होता है? आपसे पूछा जाएगा कि वैद्युत फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, तो वैद्युत फ्लक्स का फॉर्मूला होता है, वैद्युत फ्लक्स को फाई ई से डिनोट करते हैं, इसका फॉर्मूला होता है E vector into S vector, जहाँ ई वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, एस क्षेत्रफल वेक्टर है। जहाँ ई क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है और एस क्षेत्रफल वेक्टर है। और जब दोनों के वेक्टर हटेंगे तो आ जाएगा E cos E S cos theta. क्या आ जाएगा, ई एस कॉस थीटा। तो थीटा क्या है, एस और ई के बीच का बना हुआ कोण। तो दोनों फॉर्मूले आपके यदि दिए गए हों तो दोनों दोनों सही होंगे, यदि कोई इनमें से एक दिया गया हो तो वो एक सही होगा। तो आपको याद रखना है वैद्युत फ्लक्स का सूत्र क्या होता है, तो फाई ई बराबर होता है E vector into S vector या ई एस कॉस थीटा, जहाँ एस वेक्टर क्षेत्रफल होता है और ई वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है? वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है या वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा दीजिए। तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, किसी भी क्षेत्र पर रखे आवेश तथा किसी भी क्षेत्र पर रखे आवेश तथा उन दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। यदि परिभाषा है तो आप यहाँ से लिख लीजिएगा, किसी भी क्षेत्र पर रखे दो आवेशों में से एक आवेश का परिमाण तथा उनके दोनों के बीच की दूरी के गुणनफल को वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। तो यदि वैद्युत क्षेत्र में रखे दो आवेशों का मान Q है और उनके बीच की दूरी टू एल है, तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Q into two L. वैद्युत द्विध्रुव का फॉर्मूला हो जाएगा क्यू पी बराबर क्यू इंटू टू एल। इसके बाद आपसे इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कूलाम का नियम। तो कूलाम का नियम क्या होता है या इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो कूलाम के नियम में एफ बल को निकाला गया है। बल का मान कितना होता है, one upon four pi epsilon zero into Q one Q two upon R square. तो फॉर्मूला इस प्रकार होता है, किसी भी दो आवेशों पर लगने वाला बल, किन्हीं दो आवेशों के बीच लगने वाला बल उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल तथा उनके बीच की दूरी आर स्क्वायर का अनुपात तथा one upon four pi epsilon zero के गुणनफल के बराबर उनका बल होता है। तो बल का मान कितना होता है, किन्हीं भी दो आवेशों के परिमाणों के गुणनफल तथा उनके बीच की दूरी आर का वर्ग का अनुपात तथा one upon four pi epsilon zero के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ क्यू वन क्यू टू बिंदु आवेश है, आर आवेशों के बीच की दूरी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको याद रखना है किसी भी सवाल के लिए या किसी भी न्यूमेरिकल के लिए। तो आपको one upon four pi epsilon zero का मान होता है, तो one upon four pi epsilon zero का मान कितना होता है, नौ गुणे दस की घात नौ। इसका मात्रक क्या होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। तो आपसे पूछा जा सकता है नॉर्मली कि one upon four pi epsilon zero का मान कितना होता है, तो मान कितना होता है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हम आपके लिए प्रत्येक सब्जेक्ट की physics, केमिस्ट्री, मैथ सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं। तो यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। subhansh classes हमारे यूट्यूब पर सर्च करिएगा, subhansh classes, वहाँ से आपको हमारे यूट्यूब चैनल मिल जाएगा और आपके सभी सब्जेक्टों के हम फुल क्लासेस लेकर आ रहे हैं बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए। धन्यवाद स्टूडेंट।